मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए प्राप्त मतों की गिनती 3 दिसंबर को होगी। इसके पहले 10 दिसंबर को तेलंगाना राज्य में विधानसभा चुनाव संपन्न होते ही पूरे देश भर में हुए चुनाव के लिए एग्जिट पोल आएगा। एग्जिट पोल आने के पहले सभी पार्टियों के जीत हार को लेकर अपने अपने दावे हैं। इसी बीच एमपी के पूर्व मंत्री और कांग्रेस विधायक पीसी शर्मा ने चुनाव परिणाम और नई सरकार को लेकर बड़ा बयान दिया है। पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस विधायक पीसी शर्मा ने कहा है कि बीजेपी का समय खत्म, कांग्रेस का समय शुरू हो गया है। आज शाम 5 बजे से कांग्रेस का समय शुरू हो जाएगा। कहा कि मध्य प्रदेश में बीजेपी की जमीन खिसक चुकी है। बीजेपी के मंत्री अलग अलग आंकड़े एग्जिट पोल को लेकर बता रहे हैं। इन्हें पता ही नहीं है कि वस्तु स्थिति क्या है। जनता ने अपना फैसला सुना दिया है। उन्होंने दावा किया है कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ के नेतृत्व में कांग्रेस सरकार बना रही है।
रहा है। अब बीजेपी के जितने मंत्री हैं ये अलग अलग फिगर बता रहे हैं, उनको पता ही नहीं है कि वस्तु स्थिति क्या है, क्योंकि इनकी ज़मीन खिसकी हुई है। और इस चुनाव के अंदर एग्जिट पोल में आपको आज ये दृश्य देखने को मिलेगा कि जो मैं बार बार कहता रहा हूँ कि कांग्रेस को 114 नहीं 174 से ज़्यादा सीटें आएंगी और कमलनाथ जी के नेतृत्व में सरकार बनेगी। भारतीय जनता पार्टी का समय समाप्त हो गया और आज 5 बजे से ही कांग्रेस का समय शुरू हो जाएगा और 3 तारीख को आप देखेंगे कि जो एग्जिट पोल आएगा हूबहू वो रिजल्ट आपको देखने के लिए 3 दिसंबर को मिलेंगे।